hello friends, मैं रेनू आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ दोस्तों आपके अपने channel Renu the kitchen channel पे। तो दोस्तों पकौड़े तो आपने बहुत खाए होंगे, लेकिन आज मैं आप सभी के सामने टमाटर पकौड़ा की रेसिपी लेके आई हूँ। तो दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप ना कीजिएगा। अगर आप स्किप कर देंगे तो आप ये टमाटर पकौड़ा की रेसिपी बिल्कुल परफेक्ट नहीं बना पाएंगे और इस टमाटर पकोड़ा की रेसिपी बहुत ही टेस्टी बनेगी और बहुत ही मज़ेदार बनेगी। तो ज़रूर देखिएगा और आप भी ज़रूर बनाइएगा। तो चलिए बनाते हैं। तो बनाने से पहले अगर आप सभी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्यों आप सभी को मेरे चैनल पर अच्छी रेसिपियाँ देखने को मिलेंगी। और बेल आइकन बटन क्लिक करना तो दोस्तों ना भूलिएगा। तो चलिए आइए बनाते हैं। तो आइए दोस्तों बना लेते हैं टमाटर पकोड़ा रेसिपी। टमाटर पकोड़ा रेसिपी बहुत टेस्टी बनती है दोस्तों, बहुत ही मज़ेदार बनती है, आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। तो मैंने यहाँ पे सामान पहले से रेडी कर लिया है। तो उसके लिए हमें चाहिए दो आलू जो मैंने बॉयल कर लिए हैं, छील लिए हैं और ठंडे हो चुके हैं। और यहाँ पे मैंने ले लिए हैं चार टमाटर जो पहले से अच्छे से वॉश कर लिए हैं मैंने। और यहाँ पे ले लिए हैं मटर के दाने और ये एक प्याज है जो मैंने बारीक चॉप कर ली थी। और यहाँ लहसुन की दो कली हैं जो मैंने वो भी दो बारीक चॉप कर ली हैं, दो कली हैं। और ये उड़द की दाल है, सौंफ ले ली है आधी चम्मच, और अदरक है जो मैंने कद्दूकस कर लिया था। और ये हरी मिर्च है बारीक कट कर ली है मैंने, चार हरी मिर्च ली है। तो चलिए अब बनाते हैं इसकी। तो हमने एक पैन ले लिया है, पैन में हम ऑयल डाल देंगे। ऑयल को हम गर्म होने देंगे। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे उड़द की दाल। तो टमाटर पकौड़ा की हम आज पहले बना रहे हैं फिलिंग। अब इसमें हम डाल रहे हैं सौंफ। सौंफ और उड़द की दाल को थोड़ा सा भून लेंगे। अब ये भुन चुकी है तो इसमें हम डाल देंगे अदरक। अदरक डालने के बाद इसमें हम लहसुन डाल देंगे, इसको चला लेंगे और ये हरी मिर्च डाल देंगे। हरी मिर्च थोड़ी सी भुन चुकी है, तब इसमें हम डाल देंगे प्याज। प्याज को भी हमने ज़्यादा नहीं भूनना है, थोड़ा ही सा इसको हमें इस तरीके से भूनना है। अब इसमें हम डाल देंगे मटर के दाने, इसको हम चला लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हम इससे पहले नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद थोड़ा सा मटर को हम पका लेंगे, चला लेंगे इसको और ढक देंगे और मटर को पकने देंगे जब तक मटर पक नहीं जाती। तो चलिए यहाँ पे ढक के हमने पका ली है मटर को। तो मटर हमारी पक चुकी है। अब इसमें मैं डालूंगी एक चम्मच धनिया पाउडर।
और आधी चम्मच इसमें हम डाल देंगे हल्दी पाउडर और आधी चम्मच इसमें हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। और इन मसालों को हम पहले तो चला लेंगे, थोड़ा सा भून लेंगे मसालों को। अब ये मसाले भुन चुके हैं तो इसमें अब हम डालेंगे आलू जो हमने बॉईल किए रखे थे। मैंने इसको थोड़ा मसील लिया है और बढ़िया तरीके से इसको हम मिला लेंगे मसाले को। तो दोस्तों जैसे कि हम बना रहे हैं फीलिंग, लेकिन दोस्तों अगर आप इसको रोटी के संग भी खाएंगे तो काफ़ी टेस्टी बनेगी। इस तरीके से अगर आप फीलिंग बनाएंगे तो बहुत टेस्टी लगेगी। अगर आपको कोई सब्ज़ी नहीं समझ में आ रही है तो आप इस तरीके से बना के रोटी भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगेगी। आपको जैसे कोई सब्ज़ी नहीं समझ में आ रही हो तो आप इस तरीके से इसको बना के रोटी के संग भी खा सकते हैं दोस्तों, बहुत टेस्टी लगेगी और मज़ेदार भी लगेगी। तो यहाँ पे है ये देखिए बढ़िया सा चला लिया, मिला लिया है हमने। और इसमें मैंने डाला है गरम मसाला। गरम मसाला डालने के बाद इसको हम बढ़िया सा मिला लेंगे और बढ़िया सी खुशबू आ रही है दोस्तों, बढ़िया सी फीलिंग बन के रेडी हो चुकी है हमारी। तो एक प्लेट में इसको मैं निकाल लूँगी और इसको हम कर लेंगे ठंडा। जब तक कि ये हमारी ठंडी होती है तो आगे की तैयारी कर लेते हैं। चलिए, तो यहाँ पे ये टमाटर ले लिए हैं अब हमने। तो देखिए अब इन टमाटरों को हम मैं आपको बता रही हूँ कैसे काटना है, वैसे ही आप काटिए। ये ऊपर का इस तरीके से हम काट लेंगे। ये देखिए ऐसे इसे इस तरीके से हमें काट लेना है। और ये बीच का जो होता है टमाटर का, इसको हमें चाकू की सहायता से इस तरीके से हटा देना है, आराम से ऐसे हटा देना है इसको। और जो ये टमाटर का निकल रहा है दोस्तों, ये हमने कटोरी में कर रहे हैं, इसको आप फेंके ना, इसको आप सब्जी में भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसलिए हम एक कटोरी में इसको कर रहे हैं जिससे हमारी सब्जी में भी ये काम आ जाएगा। तो इस तरीके से हमें टमाटर चाहिए। जी देखिए इसको हम रख लेंगे। और दूसरा टमाटर भी मैं आपको इसी तरीके से बताऊंगी। ये ऊपर का कट कर लेंगे हम। अब इसका आराम से देखिए इस तरीके से इसको ऊपर का हटा देंगे और इस तरीके से कट करेंगे। इसको भी हमने इस तरीके से कट कर लिया है और ये बीच का जो हमारा है ये इसको निकाल देंगे। और इन्हीं टमाटरों को, सभी टमाटरों का हम निकाल लेंगे और इसमें एक कटोरी में इकट्ठा कर लेंगे टमाटर का रस। और इस तरीके का हमें टमाटर चाहिए और इसको हम ये सब्जी में यूज़ कर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमें इस तरीके का टमाटर हमने ले लिया है। अब चलिए ये देखिए, अब चलिए एक लेते हैं बाउल। बाउल में लेंगे हम बेसन।
अब यहाँ पे बेसन ले रहे हैं हम। बेसन मैंने यहाँ पे आधी कटोरी लिया है। इसको हम पानी डाल के एक घोल रेडी कर लेंगे। ज़्यादा पतला घोल नहीं हो दोस्तों, इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी करके ऐड करें इसमें, क्यों गाढ़ा घोल हमें चाहिए, पतला घोल नहीं चाहिए हमें। तो इसके लम्स नहीं इसमें रहें, इसलिए मैं इसको धीरे धीरे करके पानी डाल रही हूँ और घोल रही हूँ और अच्छे से फेंट रही हूँ, क्यों इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए। इस तरीके से हम बेसन को फेंटेंगे। यहाँ पे देखिए बेसन बढ़िया तरीके से फिट रहा है और ये देखिए हमारा घोल रेडी हो चुका है। अब इसमें हल्का सा मैं डालूंगी नमक, ज़्यादा नहीं। अब इसमें इधर हमने बेसन घोल रेडी हो गया है। तो चलिए स्टफिंग भी ये जो हमने फिलिंग बनाई थी वो रेडी हो चुकी है। अब इसमें हम टमाटर में इस तरीके से इसको भर लेंगे। ये देखिए अच्छी तरीके से इसको अंदर तक भर लेंगे, ऐसे भर लेना है। ये देखिए ये हमारी एक रेडी हो चुका है बनके, देखने में काफ़ी बढ़िया लग रहा है दोस्तों। अब दूसरे टमाटर को भी हम इसी तरीके से भर लेंगे। ये देखिए ऐसे ऐसे भर रहे हैं हम इसको, और सभी टमाटर जो हैं हमारे हम इसी तरीके से भर लेंगे। ये देखिए भर के रेडी हो चुका है। बहुत ही बढ़िया लगेगा, आप बनाइएगा ज़रूर, ट्राई ज़रूर कीजिएगा। ये देखिए हमारे ये चारों भर चुके हैं, कितने बढ़िया लग रहे हैं दोस्तों। अब यहाँ हमने रख ली है कढ़ाई, तेल मैंने पहले से गर्म होने रख दिया था, तेल गर्म हो चुका है। अब चलिए हमें क्या करना है, अब ये जो हमने घोल रेडी किया था इसको हम इसमें डाल देंगे इस तरीके से। ये देखिए ये इस तरीके से इसमें हम डाल के इधर रख लेंगे और दूसरा भी हम इसी तरीके से डाल देंगे। अब ये तेल यहाँ पे गर्म हो चुका है, तेल में हम डाल देंगे इसको। थोड़ी बहुत इसमें दोस्तों ये निकलेंगी इसकी, क्यों तेल ज़्यादा गर्म होता है इसलिए फिर बाद में ये बूंदी नहीं निकलेंगी इसमें। अब इसको हम सिकने देंगे। ये देखिए तो ये देखिए सिक रही हैं। अब इसको हम बढ़िया सा सेक के रेडी कर लेंगे। ज़्यादा नहीं, हमें तेज़ आंच पे भी नहीं सेकनी है और ज़्यादा लो पे भी नहीं सेकनी है। अब ये सिक के रेडी हो चुकी हैं। तो देखिए दोस्तों, हमने सभी सेक के रेडी कर ली हैं, खाने के लिए तैयार हैं, रेडी हैं। सर्व कर लिए हैं हमने। गर्मा गर्म टमाटर पकोड़ा बन के रेडी हो चुकी हैं। आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा इस रेसिपी को। तो यहाँ पे देखिए, अब मैं आपको टमाटर कट करके बताती हूँ एक। बहुत ही बढ़िया बने हैं दोस्तों। तो ये देखिए, इसको हम हल्के हाथ से कट करेंगे। इसको आप सॉस से खाइए, हरी चटनी से खाइए, काफ़ी मज़ेदार लगेंगे। ये देखिए बनके रेडी हो चुके हैं, कितने बढ़िया लग रहे हैं दोस्तों। अगर आप सभी को मेरे ये टमाटर पकोड़ा की रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा शेयर ज़रूर करें और मुझे ऐसे ही कमेंट करके बताते रहें कि आप सभी को मेरी ये रेसिपी कैसी लगी है। धन्यवाद दोस्तों, फिर से मिलते हैं हम सभी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.